नमस्कार, आप सबका स्वागत है हमारे चैनल NEXT9NEWS पर। मेरा नाम है दीपक गुप्ता। आप सभी को बता दें कि महाराष्ट्र में कैबिनेट विस्तार को लेकर एक अलग ही सियासत देखने को मिल रही है। इस बीच ये दावा किया जा रहा है कि शिंदे गुट और फडणवीस के बीच एक मत नहीं हो रहे हैं और काफ़ी सियासी जंग अंदरूनी रूप से चल रही है। इस वजह से इनको काफ़ी बड़े झटके भी लग रहे हैं और जो बड़े-बड़े पदों को लेकर यहाँ पर आपस में मतभेद हो रहे हैं, उस बात को लेकर चर्चाएं बहुत यहाँ पर अफवाहों का शिकार हो रही है। लेकिन इस पर खुद शिंदे गुट के मीडिया प्रवक्ता DeepakKesarkar ने कुछ बातें कही और इसी के साथ साथ जो AdityaThackeray का पहला पद था उस पद को लेकर भी यहाँ पर बातें सामने आई और वहां पर बहुत अच्छे तरीके से DeepakKesarkar ने आड़े हाथों लिया है AdityaThackeray को। AdityaThackeray पर खुलकर अपनी बातें रखी हैं। वो ज्यादा जानकारी के लिए हम आपको अपनी कंप्यूटर स्क्रीन की तरफ लेकर चलते हैं कि पूरा बयान क्या है DeepakKesarkar का। तो आप सब यहाँ पर देख सकते हैं किस तरीके से यहाँ पर DeepakKesarkar ने साफ कहा है कि इस पर शिवसेना शिंदे गुट के प्रवक्ता व नवनियुक्त कैबिनेट मंत्री DeepakKesarkar ने जवाब दिया। केसरकर ने गुरुवार को कहा कि मंत्री के विभागों के बंटवारा को लेकर भाजपा और शिंदे गुट में कोई मतभेद नहीं, ये बात उन्होंने साफ कर दी। केसरकर ने कहा कि मुझे उम्मीद है कि मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे सतारा जिले के दौरे से लौटने के बाद शुक्रवार तक मंत्रियों को विभागों का बंटवारा कर देंगे ताकि वो लोग अपना काम आसानी से शुरू करें। लेकिन ऐसे में यहाँ पर जो बातें निकलकर सामने आई, ये बातें यहाँ पर कही गई। लेकिन सबसे मजेदार बात तो यही है कि पर्यटन विभाग पर केसरकर की नजर है। दरअसल कैबिनेट मंत्री बनने के बाद केसरकर की नजर पर्यटन विभाग पर लगी नजर है। मीडिया से बातचीत के दौरान केसरकर ने राज्य के पूर्व पर्यटन मंत्री AdityaThackeray पर जमकर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि आदित्य ने ढाई सालों में कितना काम किया है ये सभी के सामने है, लेकिन नए पर्यटन मंत्री अगले ढाई सालों में जो काम करेंगे, यदि उनमें और AdityaThackeray के काम में फर्क नजर आया तो AdityaThackeray के पास महाराष्ट्र में घूमने का अधिकार नहीं होगा। केसरकर ने कहा कि मुझे राकांपा अध्यक्ष शरद पवार ने पैंतीस साल पहले एमटीडीसी का निदेशक बनाया था। उस समय के पर्यटन सचिव ने मुझसे कहा था कि आपके जैसा व्यक्ति पर्यटन विभाग का मंत्री बनना चाहिए, मुझे आपके अधीन काम करना अच्छा लगेगा। ये बात DeepakKesarkar करते नजर आए। तो ये बहुत बड़ा एक मामला है कि DeepakKesarkar यानी कि जो पहले AdityaThackeray की कुछ बातें रख देते हैं। AdityaThackeray लगातार शिंदे गुट को लेकर यही कहते हैं कि यह सरकार जल्द से जल्द गिर जाएगी, इस्तीफा दे देंगे। ऐसे कई सारे यहाँ पर खुले मंच से ये बातें कह चुके हैं AdityaThackeray. कोई भी यहाँ पर कह सकते हैं नरमी नहीं बरतते अपने बयान के दौरान और साफ तीखे तेवर दिखाते हैं AdityaThackeray. लेकिन पर्यटन मंत्री अगर बनते हैं DeepakKesarkar, जो कि मीडिया प्रवक्ता हैं शिंदे गुट के, तो वो एक एक करके यहाँ पर AdityaThackeray के कामों की पोल खोलते नजर आएंगे कि उन्होंने क्या किया था और वो क्या कर रहे हैं, वो फर्क दिखाते नजर आएंगे। बीजेपी की तरफ से भी यानी केंद्र सरकार की तरफ से भी AdityaThackeray से काम का लेखा जोखा मांगा गया था, ऑडिट किया गया था, ऐसे भी कुछ दिन पहले खबर सामने आई थी। लेकिन उसके बाद अब ये खबर सामने आना तो सचमुच AdityaThackeray के लिए बहुत बड़ी झटके की बात है। और शिंदे गुट यहाँ पर शिवसेना के ही अपने पदों पर दोबारा नजरें यहाँ पर बनाए हैं या फिर उनको वही पद मिल सकते हैं जो शिवसेना में उनको मिले थे जब महाविकास अघाड़ी सरकार बनी थी। तो ये तमाम लेटेस्ट अपडेट है और ये साफ कर दिया गया कि शिंदे और फडणवीस के बीच कोई मतभेद नहीं, बस कुछ बातचीत को लेकर यहाँ पर कश्मकश है, वो जल्द होगी और जल्द यहाँ पर विभाग बांट दिए जाएंगे। बने रहे चैनल के साथ ऐसी और तमाम बड़ी खबरों के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।